यह सो हलो एव्रीबान हितेश एर टोड़ी विगना टॉक अबाउट दे मोवी इंसेप्शन वैल सबसे पहले तो मैं आप सभी से सॉरी कहना चाहता हूं क्योंकि इस मूवी को लाने में मुझे काफी जदा टाइम हो चुका है लेकिन इसके पीछे कुछ रीजन भी थे जो कि म मेरे पास में काफी टाइम से डिमांड आ रहे थी तो इसलिए मैंने उन सभी मूवी को मेरी सिस्टर के चैनल पर अगर आप उन्हें देखना चाहते तो उन सभी मूवी के लिंक मैं आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अब वहां से भी जाकर उ मैं इसलिए कि इस आपना थोड़ा सा माइं लगाना पड़ता है इस मोवी को डारेक्ट ऑगी को देखने के बाद में आपका दिली नहीं भरेगा आपको इच्छा करेगी कि आप इस मुवी को में नोपीर फिर से देखें कि आपको एक बार मैं समझ में तो जरूर आ कि मैंने इस movie को on demand explanation में choose किया क्योंकि इस movie की मेरे पास में काफी time से बहुत बार demands आ चुकी थी So without wasting time चली आते हैं इस कहानी की mean storyline की तरफ यहाँ पर हमें दिखाया जाते हैं इस कहानी की mean character यानि की DiCaprio जिनका नाम है इस movie के अंदर Cobb हम देखते हैं कि वो एक समुद्र किनारे पड़े होते हैं और साथ ही अब वो काफी बूड़े भी हो चुके हैं और तभी वहाँ पर कुछ soldiers आते हैं जो कि उसकी checking करते हैं और साथ ही उसे एक ऐसे इंसान के पास में ले जाते हैं जो कि काफी समय से उसका इंतजार कर रहा था बेसिकली यह सीन कंप्लीट्ली एक ड्रीम में होता है जिसके बारे में मैं आपको आगे इस कहानी में बताऊंगा जो soldiers कॉप को पकड़ कर उस बूड़े इंसान के सामने लेकर आये थे तो उसके पास में से उन्हें दो चीज़ें मिली थी एक थी बंदूक और एक थी चोटी सी चक्री तब वहाँ पर वो बूड़ा इंसान जसका नाम होता है साइटो वोने देखकर कहता है कि तुम्हारी तरह एक इंसान था जो मुझे कापी समय पहले मिला था और उसके पास में भी ये दोनों ही चीज़े थी और बातों ही बातों में वो दोनों अपने पास्ट में चले जाते हैं और फिर यहां से ये कहानी पूरी तरीके से इस मूवी के फ्लेश बैक से स्टार्ट होती है अब यहां पर हम उसी जगह को देखते हैं जहां पर ये बैट कर खाना खा रहाता वहाँ पर हम देखते हैं कि साइटो जो कि अब जवान है और साथ ही अब कॉब और उसका एक फ्रेंड आर्थर वो दोनों भी अब जवान हैं और वो दोनों साइटो के माइंड से एक information एक idea को निकालने की कोशिश करते हैं वहाँ पर कॉब भी बताता है कि मैं एक specialist हूँ जो कि सपनों की चोरी करता है तब वहाँ पर वो साइटो से कहते हैं कि अगर आप भी इस जमाने के अंदर अपने ideas अपने information को अपने mind में secure रखना चाहते हैं तो आपको मुझ से training लेनी चाहिए तब वहाँ पर साइटो कहता है कि आखिर में तुम्हें क्यों चूज करूं तब वहाँ पर कॉप कहता है कि वो चौर मैं ही हूँ जो सबसे शातिर है इस अंतर मन की चौरी में लेकिन अपकि साइटो भी एक बहुत बड़ा इंसान होता है और उसे यह पता होता है कि अभी मैं एक सपने में हूँ और इसी क साथ उसका पहला सपना यहीं पर टूट जाता है और जब उनकी आखी खुलती है तो वह अगेन एक और रूम में होते हैं तब वहां पर साइटो कहता है कि यह तो मेरा एक पुराना हाउस था जहां पर मैं पहले कभी रहा करता था मगर बातों ही बातों में जब कॉप उससे पूचतार करने लगता है तो साई तो जमीन पर गर गिर जाता है और जमीन पर गिरते हीं वह कहता है कि मेरे घर में तो जो नीचे का अगा और वहां पर इनका ये दूसरा सपना भी तूट जाता है जो कि बेसी के लिए चल रहा होता है नैश के दिमाग में अब यहां पर मैं पता चलता है कि इनकी एक टीम है जसके अंदर है कॉब आर्थर और नैश नैश बेसी के लिए एक आर्किटेक्ट होता है जो कि सपनों की द आ जाता है और उन में से नैश को पकड़ कर ले जाता है तब वहां पर साइटों से पूछता है कि आखिर तुम मैं कुछ मतलब नहीं होना चाहिए अब तुम मेरी काम करोगे अगर तुम अपने दोस्सकों छुड़वाना चाहते हो तो वहां पर कॉछता है कि मुझे तुम्ह का आधा हिस्सा अपने अंडर कंट्रोल में रख देगा और मैं ऐसा नहीं होने देना चाहता इस काम में तुम मेरी मदद करोगे मौरिस फिशर का एक बेटा है जिसका नाम है रॉबर्ट फिशर मैं चाहता हूं कि तुम उसके माइड में ऐसा खयाल इजात कर दो जिसकी विज doses कि में जानता है कि तुम वापस अमेरिका जाना चाहते हैं अगर तुम में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ मैं को मताना चाहता हूं क Dallas की में आपने ही पत्ने के कटल रखा और यही रीजन था कि वह फ्रांस में और दूसरे देशों में भागता फिर रहा था अपनी जान को बचाने के लिए लेकिन जब उसने ये ओफर सुना कि साय तो उसकी मदद कर सकता है वापस अमेरिका में जाने के लिए जहां पर उसके बच्चे रहते हैं तो वो इस ओफर को इंकार नहीं कर पाता है अब जैसा कि कॉब ने सायतों से अपनी डील कर ली थी तो उसके पास के अंदर अब उसका कोई आर्किटेक्ट नहीं था उसे अब तलाश थी अपने लिए एक न्यू आर्किटेक्ट इसलिए वो जाकर मिलता है अपने ससुर जिनक इसका नाम होता है एरियाड ने उन दोनों की आपस में मुलाकात हो और तब वहां पर कॉप बताता है कि मुझे एक आर्किटेक्टेक्चर की जरूरत है जो कि सपनों की दुनिया में मेरी लिए अच्छी बिल्डिंग्स और साथ ही कुछ अच्छे नक्षे बना सके जितना अच्छा आर्किटेक्चर होगा हमारा क्लाइंट उसमें उतना ही ज्यादा फस्ता जाएगा मगर उसके लिए तुम्हें टेस्ट पास करना होगा तुम्हें दो मिनिट में कैसा चक्रवी बनाना होगा जिसे तुम एक मिनिट में भेज सको एरियाड ने नए नए चक्रवी बनाने की कोशिश करती और फाइनली वह उसमें पास भी हो जाती वो दोनों बाते करते करते कोफी शॉप में पहुंचते हैं जहांपर कॉब उसे बताता है कि यह दुनिया भी असली नहीं तुमवी एक सपने में हो और देखते कि देखते वाँपर ब्लास्ट होने लगते तब हमें ये पता चलता है कि सपनों की दुनिया में हम कुछ भी कर सकते हैं। ये वो दुनिया होती है जो हमने अपने अंतर मन से बनाई होती। इन सभी आर्किटेक्चर्स को देख किया बैरियाट ने भी एक बार ट्राय करती। और वो अपने दिमाग से नई-ने अर्किटेक्चर्स को बनाना शुरू करती। और वो हू बहू वैसी ही जगों को बनाने लगती है जहां से वो कभी गुजरा करती। जैसे कि कॉलेज के लिए जब वो कोई रास्ता लिया करती थी या फिर घर आने के लिए वो जिस रास्ते से आया करती थी उन सभी को अपनी माइंड की इमेजिनेशन के साथ में मिला कर वो एक सपनों की दुनिया तयार करती। तब वहाँ पर कॉब उससे कहता है कि नहीं कभी भी असली जगे और असली चीजों को अपने माइंड के इमेजिनेशन मत करना। क्योंकि अगर तुमने ऐसा किया तो तुम सपनों की दुनिया में ही अटक कर रह जाओगी। और तब वहाँ पर हम देखते हैं कि मैल जो कि कभी कॉब की वाइफ हुआ करती थी वहाँ पर आ जाती है और एरियाडनी को जान से मारती थी और जैसी वो से जान से मारती है तो एरियाडनी का सपना तोट जाता है और वो अपने आपको एक गेराज में पाती है तब वहाँ सपनों में जाने के लिए हमारी मदद करती है ये मशीन जो कि बिसी के लिए मिलिटरी ने अपने काम के लिए बनाई थी मगर अब हम लोग भी इसका इस्तमाल करते हैं और एक इंपोर्टन बाद यह है कि अगर सपनों में तुम्हें कोई चोट लगेगी तो उसका दर्द तु वर्ड में आ सकते हैं और अगर सब कुछ प्लान के मताबिक नहीं हुआ तो हम कौमा में चले जाएंगे और उस दुनिया में वहीं अटक कर रह जाएंगे अब इस शांदार और साथ ही जोखिम से भरे काम को इंजाम देने के लिए कॉप को अब एक बहुती बड़ी टीम की जरूरत थी इसके अंदर अब वो शामिल करता है इम्स को जो कि बेसिकली एक काफी अच्छा बहरूपी होता है वो लोगों के रूप लेने में काफी माहिर होता है और उसके बाद में कॉप मिलता है एक जड़ी बुटी विग्यानिक से जिसका नाम होता है योसुफ जो कि बहुशी की दवा बनाने में काफी माहिर होता है जब यह सब असेंबल हो जाते हैं तो यह सभी अपनी प्लानिंग को इंप्लिमेंट करने की कोशिश करते हैं यह धीरी धीरे उन सभी पहलू के उपर ध्यान देते हैं जो कि सपनों की दुनिया में होने बाला होता है को भी बताता है कि अगर हमें इस बड़े काम को इंजाम देना है तो एक सपने से काम नहीं बने इसके लिए हमें सपनों के दो लिएस न эффकता दे के लोगोगों अगेन उनी सब लोगों को वापस से कटा करके सपनों में सुला दें तो वहाँ पर हमें 6 महीने मिलेंगे और अगेन अगर हम सपनों की दुनिया में वापस जाएं और उसे वापस सपनों में सुला दें तो वहाँ पर हमें 10 साल मिलेंगे और अब जो उनका टार्गिट होता है जिसका नाम होता है Robert Fisher जो कि basically Morris Fisher का बेटा होता है उनका प्लैन यह होता है कि वो पहले लेवल में Robert के mind को इस तरीके से manipulate करेंगे कि वो अपने पिताजी के नक्षे कदमों पर नहीं चलेगा और दूसरा लेवल यानि कि सपने का जो दूसरा पहलो होगा उसके अंदर वो उसके दिमाग में डालेंगे कि वो खुद कुछ कर दिखाएगा यानि कि वो अपने पिताजी से बहतर बनने की कोशिश करेगा और बन कर भी दिखाएगा और तीसरे लेवल में उसे विश्वास दिला दिया जाएगा उसके पिताजी की तरफ से पहुंचते तो उन्हें पता चलता है कि फिशर भी एक बड़ा इंसान होता है उसे भी अंतरमन की चूरी के बारे में आल्रेडी पता होता है इसलिए वहाँ पर फिशर के कुछ सिपाही आल्रेडी मौजूद होते हैं जो कि कॉप और कॉप की टीम पर गोली बारी कर दे और इ इसे अभी जान से मारा तो यह सपनों की दुनिया में अटक जाएगा और हमेशा के लिए कौमा में ही रह जाएगा इसलिए हमें अगीन वापिस सपनों की दुनिया के दूसरे लेवल में जाना होगा अगर हम ऐसा करेंगे तो साइटों का दर्द थोड़ा कम होगा और दूसरे लेवल में पहुँच जाते हैं जहाँ पर अब इन्स का काम होता है मौरिस फिशर के खास वकील यहनी की ब्राउनी बनकर रॉबर्ट के मन को जीतना ताकि वो अपने मन के राज उगल दे और साथ ही उनका काम आसान हो जाए एक तरफ सपनों की दुनिया में वो उसकी मदद कर रहे होते हैं और उसे यह बताते हैं कि हम आप के लिए ही यहाँ पर आए हैं और हम आपके ही मन के अंतर मन के चोरों से बचाने के लिए आपको यहाँ पर स्ट्रॉंग करने के लिए हैं और वहीं दूसरी और यूसफ गाड़ी चला रहा होता है जिसे कि लेवल वन के अंतरमन के रक्षक गोली बारी से परिशान कर रहे होते हैं सेकंड लेवल में कॉप के दुवारा रॉबर्ट को ये बताया जाता है कि तुम्हारे पिता ये सूचते हैं कि तुम उनकी धन दौलत के लिए काबिल इंसान नहीं और वो ये चाहते हैं कि तुम इस धन दौलत के लिए खुद कुछ करो तुम खुद को अपने आपको इतना काबिल बनाओ कि तुम इस मुकाम इस शिकर को चूँ सको इस काम में एमस उनकी मदद करता है जो कि basically ब्राउनी के रूप में फिशर के सामने आया होता है अब इससे उसको ये पता चलता है कि वो ब्राउनी ही है जो कि मेरे पिता के साथ के अंदर गद्दारी करना चाहता है और उसे रोकने के लिए अब वो ब्राउनी की दिमाग में जाते हैं नॉर्मली वो सभी आर्थर के दिमाग के सपनों में होते हैं लेकिन वहां पर कॉब फिशर को ये विश्वास दिलाता है कि हम दूसरे लेवल के अंदर तुम्हारे मन में थे और अभी हम तीसरे लेवल के अंदर ब्राउनी के दिमाग में जा रहे हैं हम ब्राउनी के अंतर मन के सपनों में जा रहे हैं जहां पर हम यह पता लगा सके कि आखे ब्राउनी तुम्हारे पिता की संपत्ती की पीछे क्यों पड़ा है और यहां हम देखते हैं कि वो सभी बर्फिली जगह पर पहुंच जाते हैं जहां पर एक छोटा सा घर भी होता है म अब यहां पर वो लेवल वन और लेवल टू के अंदर दो सो रहे हैं मगर यहां पर उनके पास में सिर्फ एक गंटा है अपने काम को अंजाम देने और अगर उन्होंने टाइम पर काम खत्म नहीं किया तो वो एक एक लेवल में जागना शुरू कर देंगे जिससे कि उनका अगेन पूरी तरीके से failed हो जा define को को पूरी तरीके से जेल हो जाए है और अगर सब कुछ प्लान के मुताबिक नहीं हुआ अब में दिखाया जाता है एक विशर के सामने एक बहुत ही बड़ा लौकर होता है और वो उसके पत्नी यानिकी मेल पर पहुंच जाती है और वो फिशर को गोली मार देती जिससे कि सारा बना बनाया खेल बिगड जाता है और साथी सैकंड लेवल में उठ नहीं सकता क्योंकि उसको हैवी डोस दिया गया होता है दवाई का और अगर वो जाग भी गया तो वो कोमा में चला जाएगा दूसरे लेवल में हमेशा के लिए और यहाँ पर मैं फाइनली अब आपको मेल का रूल भी बता देता हूँ इस मूवी के अंदर जो कि बीसी के लिए यहाँ पर कॉप की वाइव बनी है और यह सपनों की दुनिया उन्हें इतनी रास आने लगी थी कि अब वो इस दुनिया को अपना सच मान चुके थे वो इस दुनिया में बार बार जाते हैं और लगातार जाने की वज़य से वो सपनों में सपने और सपनों में सपने देखते जाते हैं और इस काम में वो इतने आगे निकल जाते हैं कि वो सच्चा ही कोई भूल जाते हैं उन्हों ये पता ही नहीं चलता कि आखिर वो किस दुनिया में और इस मूबी की शिरुवात में मैंने जो आपको बताया था कि कॉप के पास में बेसिकली एक छोटी सी चक्री होती है जिसे घुमाने पर ये पता चलता है कि ये दुनिया एक सपना है और यह पिर असले दुनिया ये बेसिकली चक्री actual में mail की ही होती वो दोनों ये अपनी सपनों की दुनिया में करीब 50 साल बिता देती और जब वो वापस अपनी सपनों की दुनिया से जागते हैं तब कॉप को तो ये पता होता है कि हम real world में आ चुके हैं मगर तब वहाँ पर mail कोई विश्वास नहीं होता कि हम अब भी इस real world में आ गए हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया कि सपनों की दुनिया से जागने के लिए हमें अपनी जान लेनी पड़ती हैं कॉप के मुताबिक वो real world में था मगर mail के मुताबिक वो अभी भी उस सपनों की दुनिया में थे जहां से उन्हें जागना था और इसी वज़े से वो अपनी anniversary पिर एक plan बनाती है और वो जाकर एक hotel की छट से कूच जाती है और एक letter पीछे लिग जाती है तो police तो मैं यहाँ पर नहीं पकड़ पाएगी जितना जल्दी हो सके यहाँ से चले जाओ अब यहाँ कहानी में twist यह है कि mail जो की मर चुकी है basically वो अभी भी जिन्दा है कॉप की यादों में हमेशा जब भी कॉप कोई सपना देखता है तो वहाँ पर mail की यादें उसे सताने लगती है mail उसे खेंचन लगती है अपनी तरफ वो उसे मजबूर करती है उसकी जान लेने के लिए ताकि वो भी उस सपनों की दुनिया में हमेशा उसके साथ में रहने लगे हाला कि कॉप भी यही चाता था वो चाता था कि उसके सपनों की दुनिया में mail हमेशा जिन्दा रहे क्योंकि वो आज तक ये अपना नहीं पाया था कि mail की मौत उसकी खुद की वज़े से नहीं बिल्कि मेरी वज़े से हुई दी और यही रीजन था कि वो आज तक अपने आपको माफ नहीं कर पाया था और अब जैसा कि सपनों के लेवल थी में फिशर को गूली लग चुकी होती है वो मरने ही वाला होता है तो उससे पहले वो एक और प्लैन बनाते हैं वो ये प्लैन बनाते हैं कि वो सपनों के चौथे लेवल में जाएंगी और वहां काम को बिगाडने की कोशिश करेगी क्योंकि अगर कॉब का काम खत्म हो गया तो वो अपने इस काम को अंजाम देके वापस अपने रेयल वर्ल्ड में पहुंच जाएगा मगर मेल ऐसा नहीं चाहती थी मेल चाहती थी कि वो हमेशा के लिए उसकी सपनों की दुनिया में कैद ह हो जाए और वहां से कॉब और साथ ऐरिएड़र में दोनों मिलकर पहुंचते हैं सपनों के चौंथे लेवल में मेर्स की छॉप पुर्याने ही सपनों की दुनिया में बस फॉर में बैटी बैटी में तोन ये पता होता है कि फिशर मेल के पास में उर्वहीं पर जाकर से फिशर को वहां पर नियुक हम जाती है और आ मुझे माफ कर दीजिए क्योंकि मैं आपके जैसा नहीं बन पाया दवाबर मौरिस अपने बेटे से कहते हैं कि बेटा मैं निराश था किसी समय पर क्योंकि तुम मेरे जैसा नहीं बन पा रहे थे और फाइनली अब रॉबर्ट के अंतरमन में ये बात फिट हो जाती वो ये समझ जाता है कि उसके डैट ये चाते हैं कि मैं अपने आपका कुछ काम करूँ मैं ऐसा कुछ करूँ जो सब कुछ मेरे बलबूते पर हो और अब वो फाइनली ये डेसाइड करता है कि अब वो खुद की एक नई कंपनी बनाएगा और इसे के साथ लेवल 3 का जो सपना होता है वो एक एक करके तूटने लगता है और उस सपने के साथ में बाकि सभी जो लोग जो सपने के अंदर थे वो एक करके जागने लगते हैं मगर हम यहाँ पर देखते हैं कि कॉब और साथ ही साइटो उसी थर्ड वाले सपने के अंदर रह जाते हैं अब यहाँ पर यह इसलिए होता है क्योंकि थर्ड लेवल तक आते आते साइटों की हालत काफी जादा खराब हो जाती है और वो अपने जटके से सेकंड लेवल में उठ नहीं पाता और इसी की वज़ा से वो सपनों के थर्ड लेवल में ही इटक जाता है और यह बाद कॉब को काफी अच्छे तरीके से मालूम थी यह प्लेइन जल्दी ही कैलिफॉर्निया में लैंड होने वाला है क्योंकि वो साइतोई था जो सारे इल्दामों को खत्म करके कॉब को एक नई जिंदकी दिला सकता था और अब कॉब भी अपने सपनों की दुनिये के चौंथे लेवल से तीसरे लेवल में आकर साइतों को लूड़ने की कोशिश करता है क्योंकि अब साइतो अपने तीसरे लेवल के इंदर न जाने कहां पर होता है मगर फिर भी काफी सालों के बाद में फाइनली अब कॉप को साइतो मिली गया होता है और ये वही सीन होता है जो कि हमें इस मूवी के स्टार्डिंग में दिखाया गया होता है ये वही साई तो होता है जो अपने लेवल 3 के सपनों में काफी सालों से जी रहा होता है और जब कॉप ये सारी बातें साई तो को अगेन रिपीट करता है तो दोनों को अपने पास्ट की सारी यादे आने लगती है और फाइनली दोनों अपने आपको जान से मार करके वापिस से रियल वर्ल्ड के इंदर अपनी जवानी के इंदर फिर उठ खड़े होते हैं और यहां पर हम देखते हैं कि हकीकत यानि की रियल वर्ल्ड के इंदर अभी तक उन्हें सिर्फ और सिर्फ दस घंटे ही निकले होते हैं जबकि उन्होंने सपनों की दुनिया में करीब पचास साल से उपर का समय निकाल दिया होता है और इसी के साथ में अब साइटो यूएस पुलीस को कॉल लगाता है और कॉब पे लगे सारे इल्जामों को माफ करवा देता है और तब जाके फाइनली कॉब अपनी फैमिली से वापस मिलता है जहां पर उसके दो प्यारे प्यारे बच्चे होते हैं इस मूवी की एंडिंग को लेकर हमेशा से लोगों के मन में यह confusion रहता था कि यह मूवी की एंडिंग आकर किस तरीके से हुई है क्या यह एक सपने में हुई है और या फिर क्या एक real world में उसे हमें यह समझने को मिलता है कि अभी जहां पर कॉप जी रहा है वो कोई सपनों की दुनिया नहीं बलकि असली दुनिया है और इसी के साथ में यह कहानी यहीं पर खत्म होती है आपको यह मुवी कैसे लगी प्लीज मुझो लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हो तो उसे अपने फ्रेंड्स फैमिली और रिलेटिव में जरूर शेयर कीजिएगा और पहली बार इस चैनल पर आयों तो प्लीज इस चैन यह м67 करियो नहां जरूर प्लीज मेरे वाले वेंड्स टार्स आपको में जरूर टीज़ इस चैनल मुझो लेंगा और लूर बंढकोन ओूर, हमेवी काहरा, ओर रखको, दिर ₹ोर्ल G这ुन अर्म masih लािईएगा देहна हो प्राब्स! झाल